Rajasthan के दौसा में सोमवार को आधी रात ढाई बजे एक बस हादसा हुआ। इस बस में सवार लोग हरिद्वार से उदयपुर की ओर जा रहे थे। जानकारी है कि यह बस अचानक अनियंत्रित होकर ब्रिज से रेलवे ट्रैक पर जा गिरी, जिस वजह से बस में सवार तीस में से चार पैसेंजर्स की मौत हो गई है और कुछ लोग घायल भी हुए हैं। दौसा के पास जिलाधिकारी राजकुमार कस्बा का कहना है कि इस हादसे के बाद अट्ठाईस लोगों को अस्पताल ले जाया गया, जिसमें से चार की मौत मौके पर ही हो गई। बाकी घायलों को लोगों को डॉक्टर के द्वारा ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। इस सब के चलते एस डी एम द्वारा हादसे की जांच की जा रही है। एस डी एम ने घटनास्थल पर एक टीम रवाना कर दी है। घटना से संबंधित जानकारी इकट्ठा करने में पुलिस जुटी हुई है। ये टीम दुर्घटना स्थल पर पहुंचकर दुर्घटना के कारणों का पता लगाएगी कि यह बस कैसे अनियंत्रित हुई, क्या बस ओवर स्पीड में थी या फिर बस का ड्राइवर नींद में था या फिर इसके पीछे कोई और वजह थी। यह हादसा तब हुआ जब यह बस आगरा जयपुर नेशनल हाईवे पर अपना नियंत्रण खो बैठी। शुरुआती जानकारी के अनुसार बस में तीस से ज्यादा यात्री सवार थे जो हरिद्वार से उदयपुर जा रहे थे। इसी दौरान रास्ते में हादसा हुआ। बस में मौजूद घायलों की माने तो ड्राइवर बस को गलत तरीके से चला रहा था, जिसके लिए कई बार उसे टोका भी गया, लेकिन ड्राइवर ने किसी की ना सुनी। पर जैसे ही यह बस Dausa कलेक्टोरेट चौराहे के नजदीक रेलवे ओवरब्रिज के पास पहुंची तो चालक ने बस को रेलवे और ब्रिज के किनारे स्थित दीवार पर चढ़ा दिया, जिसके कारण बस पलट गई और नीचे जा गिरी।